Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कुमार सिंह। आज मैं आपको एक CHEMICAL सेक्टर की बिगेस्ट मल्टीबैगर स्टॉक बताऊंगा, जिसमें आप सभी लोग वेल्थ क्रिएशन के लिए पैसा लगा सकते हो। समय दोगे तो आपका पैसा बनेगा ही। और जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि CHEMICAL सेक्टर में रिटर्न जो मिलता है बहुत ही तेजी से मिलता है। तो आप लोग जो भी पैसा लगाइएगा वो लॉन्ग टर्म के लगाइएगा, 15-20 सालों के लगाइएगा, 30 सालों के लिए लगाइएगा। अगर आप लोग सच में करोड़पति अरबपति बनना चाहते हो तो, राकेश झुनझुनवाला बनना चाहते हो तो। और ये बुल मार्केट है, बहुत बड़ा बुल मार्केट है। एक ही डायलॉग मैं हर वीडियो में बोलता हूं कि ये बुल मार्केट है। बहुत लोग कमेंट करते हैं कि मैं हर वीडियो में बुल मार्केट बुल मार्केट क्यों चिल्लाते रहता हूं। तो भैया आप क्या चाहते हैं कि मैं मंदी मंदी बोलूं? और क्या ये बुल मार्केट नहीं है? निफ्टी और बैंक निफ्टी में थोड़ा सा भी करेक्शन होता है, सौ डेढ़ सौ पॉइंट का भी करेक्शन होता है, तो आप लोग बोलना स्टार्ट कर देते हो कि बुल मार्केट खत्म हो गया, बहुत हो गई तेजी। तो भैया आप बुल मार्केट में हो, जो लोग पैसा लगा रहे हैं ना वो पैसा बना रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि मैं 2-3 महीने से बुल मार्केट बोल रहा हूं, 13-14 महीने से मैं हर वीडियो में बोल रहा हूं कि ये बुल मार्केट है। निफ्टी जब 7800 का था मैं तभी बोल दिया था कि ये जो बुल मार्केट है वो डेढ़ सालों तक चलेगा, अभी भी चल रहा है। मेरा 10,800 का टारगेट, 13,000 का टारगेट, 15,000 का टारगेट, 16,000 का भी टारगेट अचीव हो चुका है। 2021 खत्म होते होते निफ्टी बीस इक्कीस हजार का हो जाएगा, 18,000 का तो तुरंत हो जाएगा। अभी तो बैंक निफ्टी चला ही नहीं है, लार्ज कैप कंपनी पैसा बना ही नहीं है। Kotak Mahindra bank, HDFC bank, HDFC AMC, SBI life, HDFC life, क्या ये सब कंपनी चला है जो मार्केट गिरेगा? लार्ज कैप कंपनी पैसा बना है? मार्केट में बड़ा करेक्शन तभी होगा जब लार्ज कैप कंपनी में करेक्शन होगा। बैंक निफ्टी में कभी भी आग लग सकता है, banking and financial sector company में कभी भी आग लग सकता है। तो आप लोग डरिए नहीं, थोड़ा थोड़ा पैसा लगाते रहिए। और आपको अगर डर लगता है तो भैया शेयर मार्केट में पैसा बिल्कुल ही मत लगाइए, आपके लिए मार्केट है ही नहीं। जो कंपनी 300-400 परसेंट रिटर्न बना के देगा, 500 परसेंट रिटर्न बना के देगा, उसमें भैया करेक्शन भी होगा। हैप्पीएस्ट माइंड 300, 400, 500 परसेंट रिटर्न बना के दिया है तो करेक्शन भी होगा। प्रिंस पाइप एक ही साल में 400-500 परसेंट रिटर्न बना के दिया है तो भैया करेक्शन भी होगा। आप लोग चाहते हैं कि आपका स्टॉक हमेशा चलता ही रहे, ऐसा कभी होता है क्या? पोर्टफोलियो बनाई क्यों जाती है? कभी आईटी सेक्टर कंपनी पैसा बनेगा तो कभी फाइनेंशियल सेक्टर कंपनी पैसा बनेगा, कभी बजाज चलेंगे तो कभी एचएलई ग्लासकोट चलेंगे, लेकिन सभी स्टॉक एक साथ बिल्कुल भी नहीं चलेंगे। आप लोग आईडीएफसी फर्स्ट बैंक खरीदते हो, यस बैंक खरीदते हो, आइडिया खरीदते हो तो परेशान नहीं होते हो, लेकिन BAJAJ FINANCE में थोड़ा सा भी करेक्शन हो जाता है, क्वालिटी कंपनी में थोड़ा सा भी करेक्शन हो जाता है, आप लोग चिल्लाना स्टार्ट कर देते हो, मेरा पैसा डूब गया, प्रिंस पाइप में पैसा डूब गया, एस्ट्रल पाइप में पैसा डूब गया, डिक्सन में पैसा डूब गया। आप ये तो पहले देखिए कि ये सब कंपनी कितना रिटर्न बना के दिया है एक ही सालों में। सबसे पहले मैं इसका ईयर टू रिजल्ट देख लेता हूं, और आप लोग भी किसी भी कंपनी में पोजीशन बनाने से पहले एक और उसका फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में पता कीजिए, कंपनी के धंधे के बारे में पता कीजिए। अगर भाई उस कंपनी का धंधा बढ़िया होगा, बिजनेस मॉडल बढ़िया होगा, तभी जाके वो कंपनी आप लोग को लॉन्ग टर्म में रिटर्न बना के देगा और इसी टाइप की कंपनी में आप लोग को कंपाउंडिंग का फायदा मिलेगा। तो देखो नेट सेल टर्नओवर मार्च 17 में था वो 500.64 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 1242.44 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका नेट सेल टर्नओवर है ईयर टू ईयर वाइज 500 से 1242 हो चुका है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात होती है, पॉजिटिव बात होती है। टोटल इनकम देख लो, टोटल इनकम बेस का शानदार है year to year wise. March 17 में जो टोटल इनकम था वो 501.77 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो भाई 1249.39 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका टोटल इनकम है ईयर टू ईयर वाइज 501 से 1249 हो चुका है और ये भी किसी भी ईयर में कम नहीं रहा है। तो भैया मुझे इसका net sale total income year to year बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लो भाई, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी इसका शानदार है year to year wise. March 70 में जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो 95.14 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 429.13 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट है ईयर टू ईयर वाइज पंचानवे से चार सौ उनतीस हो चुका है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात होती है, पॉजिटिव बात होती है। एबिटा देख लो भाई, एबिटा भी इसका शानदार है year to year wise. March 70 में जो एबिटा था वो 96.27 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 436.09 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका एबिटा है ईयर टू ईयर वाइज छियानवे से 436 हो चुका है और ये भी किसी भी ईयर में कम नहीं रहा है। तो भैया मुझे इसका operating profit, EBITDA, year to year बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं। ऐसी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस वाली कंपनी में अगर आप पैसा लगाते हो भाई तो आपका पैसा हर साल आराम से डबल हो जाएगा। तो पैसा लगाइएगा और डबल ही नहीं होगा भाई, साल में 200-300 परसेंट रिटर्न बना के भी दे सकता है। तो आप लोग जो भी पैसा लगाइएगा इस टाइप के फाइनेंशियल परफॉर्मेंस वाली कंपनी में और लॉन्ग टर्म के लगाइएगा, पैसा बहुत ही तेजी से बनेगा। प्रॉफिट एंड लॉस पर देख लो, profit and loss for their base का शानदार है year to year wise. March 17 में जो profit and loss for their था वो 50.36 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो दो सौ पंचानवे पॉइंट थर्टी फोर हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका profit and loss for year है ईयर टू ईयर वाइज 50 से दो सौ पंचानवे हो चुका है और ये भी किसी भी ईयर में कम नहीं रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात होती है, पॉजिटिव बात होती है। रिपोर्टेड पैट देख लो भाई, रिपोर्टेड पैट भी इसका शानदार है year to year wise. March 70 में जो पैट था वो 50.36 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो दो सौ पंचानवे 100.34 हो चुका है। तो भैया ये भी शानदार है, रिपोर्टेड पैट भी। एनुअल ईपीएस देख लो भाई, एनुअल ईपीएस भी इसका शानदार है। ईयर टू ईयर वाइज मार्च 70 में जो एनुअल ईपीएस था वो 24.69 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 144.68 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका एनुअल ईपीएस है। ईयर टू ईयर वाइज 24 से 144 हो चुका है और ये भी किसी भी ईयर में कम नहीं रहा है। तो भाई इस कंपनी का नाम है एल्कल माइंस, बहुत बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक है। जब मैं फर्स्ट टाइम वीडियो बनाया था मैं तभी बोल दिया था कि एक बहुत बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक है। लक्ष्मी ऑर्गेनिक पे मैं जब फर्स्ट टाइम वीडियो बनाया था मैं तभी बोल दिया था कि बहुत बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक है, हजार रुपया का हो जाएगा। DEEPAK NITRITE पे मैं जब फर्स्ट टाइम वीडियो बनाया था मैं तभी बोल दिया था कि बहुत बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक है। 2020 2021 में DEEPAK NITRITE बहुत बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक बनेगा और आज देख लो स्टॉक कहां पे ट्रेड कर रहा है। आप लोग एल्कल माइंस जैसी कंपनी को खरीदिए, आप इसका अगर भाव देखिएगा तो कभी भी पैसा लगा ही नहीं पाइएगा। एल्कल माइंस पे मैं रिपीटेड वीडियो बनाते रहता हूं, आप लोग को मैं वीडियो भी दिखाना चाहूंगा। तो ये वीडियो मैं 20 जून 2020 को बनाया था। यहाँ पे आप थंबनेल में देख सकते हो क्या लिखा हुआ है, साल में 200-300% का रिटर्न मिल सकता है, जो कि मिल भी चुका है एल्कल माइंस में। किस प्राइस से वीडियो बनाया था आप लोग को मैं वीडियो प्ले करके भी दिखाना चाहूंगा। तो दो हजार पचासी रुपए के प्राइस से बनाया था 20 जून 2020 को, और उसके बाद ये स्टॉक 8000 रुपए तक गया था। आप लोग को पता होगा ही, स्प्लिट का जब न्यूज आया था तो 6000 का प्राइस था, उसके बाद 8000 रुपए तक गया था और 8000 होने के बाद इस कंपनी में स्प्लिट हो गया था। आप लोग को मैं स्प्लिट हिस्ट्री भी दिखाना चाहूंगा, तो आप यहाँ पे स्प्लिट हिस्ट्री में देख सकते हो, पहले जो फेस वैल्यू था वो 5 का था, अब 2 का हो चुका है। रिकॉर्ड डेट भी देख लो 12/5/2021, और फिर से ये स्टॉक 8000 होने वाला है। तो आप लोग पैसा लगाइए, आप ये मत सोचिए कि बहुत चल चुका है तो मैं पैसा नहीं लगाऊंगा, करेक्शन होगा तब जाके पैसा लगाऊंगा या फिर किसी और स्टॉक में पैसा लगा देता हूं। तो भैया ऐसी गलती मत कीजिएगा। ऐसा तो है नहीं कि एल्कल माइंस का दुकान बंद हो गया है, आगे चलेगा ही नहीं, चल भी रहा है। आज भी ये स्टॉक 6% ऊपर है, चार हजार दो सौ उन्नीस रुपया का हो गया। बहुत जल्द एल्कल माइंस का प्राइस फिर से 8000 हो जाएगा। तो आप लोग पैसा लगाइए, लक्ष्मी ऑर्गेनिक जैसी कंपनी पैसा लगाइए, यशो इंडस्ट्री जैसी कंपनी पैसा लगाइए। मैं लगातार इन कंपनियों पे वीडियो बना रहा हूं और बड़ा बड़ा मैं टारगेट भी दे रहा हूं। आप लोग ये सोचते हैं कि लक्ष्मी ऑर्गेनिक अब कितना चलेगा, यशो इंडस्ट्री अब कितना चलेगा, भाई चलेगा। लक्ष्मी ऑर्गेनिक में मेरा जो टारगेट है वो 1000 का है। फर्स्ट टाइम जब मैं वीडियो बनाया था मैं तभी बोल दिया था कि लक्ष्मी ऑर्गेनिक का प्राइस 1000 हो जाएगा अढ़ाई सालों में, उससे पहले ही अब होने जा रहा है। यशो इंडस्ट्री में पैसा लगाइए, अभी बहुत छोटी कंपनी है लेकिन ये कंपनी आगे जाके लार्ज कैप कंपनी बनेगी।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी पोर्टफोलियो क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कांटेक्ट नंबर दे रखा हूँ। टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा पोर्टफोलियो बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
आप जब तक पैसा लगाइएगा नहीं तो आपका पैसा बनेगा कैसे? और इस समय आप लोग किसी भी CHEMICAL कंपनी को बिल्कुल ही मत बेचिए। मैं लगातार अपने वीडियो में बोल रहा हूं कि CHEMICAL सेक्टर कंपनी में प्रॉफिट बुकिंग बिल्कुल ही मत कीजिए। आप इस कंपनी में इस समय अगर एक लाख रुपया लगाते हो तो 20-22 सालों में आपका डेढ़ सौ करोड़ बन जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो प्रिंसिपल अमाउंट जो मैं रखा हूं वो एक लाख रुपया रखा हूं। Rate of interest 55%, time period 22 years. आप यहाँ पे रिटर्न देख लो एक सौ तिरपन करोड़। अब कई लोग बोलेंगे कि 55% तो रिटर्न बना के देगा ही नहीं, तो चलो भाई मैं 45% कर लेता हूं। तो 45% के रिटर्न के हिसाब से भी देख लो 35 करोड़, 35 करोड़ 48 लाख रुपया। और भैया 35 करोड़ कम नहीं होता है और इससे ज्यादा ही रिटर्न मिलेगा। जब कोई स्टॉक चलता है ना तो चलता ही रहता है। एक साल में ही एल्कल माइंस ने लगभग 300% रिटर्न बना के दिया है। तो जो लोग लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट करते हैं ना उनका पैसा बनता है। 20%, 50%, 100% प्रॉफिट लेके निकल जाते हैं। वो लोग शेयर मार्केट से कभी भी पैसा बना ही नहीं पाते हैं। ये एक सच्चाई है। मुझे कई लोग कमेंट करते हैं कि मैं लक्ष्मी को बेच दिया, 20% रिटर्न मिल रहा था, यसो को बेच दिया, हैप्पीएस्ट माइंड को बेच दिया। अरे भैया आपको बेचना ही है तो यस बैंक को बेचिए ना, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक को बेचिए ना, आइडिया को बेचिए ना। लेकिन आप लोग ये सब कंपनी को नहीं बेचिएगा, बल्कि और भी एवरेज कीजिएगा। तो भैया आप लोग एवरेज उस कंपनी में कीजिए जिसमें आपका पैसा बन रहा है। Bajaj Finance जैसी कंपनी में एवरेज कीजिए, बजाज फिनसर्व जैसी कंपनी में एवरेज कीजिए, एल्कल माइन जैसी कंपनी में एवरेज कीजिए।
अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो लिंक आप लोग को वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ZERODHA और UPSTOX का। UPSTOX में Demat account ओपन करना बिल्कुल ही फ्री है, कोई भी चार्जेस आपको नहीं लगेंगे। जो भी लोग मेरे लिंक से Demat account ओपन कराएंगे उनको इंटरडे टिप्स फ्री में दिया जाएगा। अगर फिर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बटन प्रेस करना, बेल बटन प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल नहीं पाएगा। आप लोग क्वालिटी कंपनी पैसा लगाएं तभी जाके आपका पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में। धन्यवाद।